इससे पिछली लेक्चर में हमने properties of real numbers को study करना start किया और हमने addition last को study किया जिनमें हमने closure law addition, associative law addition, additive identity, additive inverse and commutative law addition को study किया इस लेक्चर में हम multiplication last को study करेंगे और multiplication last में हम closure law, associative law, multiplicative identity, multiplicative inverse और commutative law multiplication को study करेंगे तो हम start करते हैं multiplication last सबसे पहली property clear law of multiplication क्लोईर लाव मर्टिप्लिकेशन क्लोईर लाव मर्टिप्लिकेशन उसी तरीके से एक क्लोईर लाव मर्टिप्लिकेशन क्लोईर लाव मर्टिप्लिकेशन जैं कि अगर हमारे पास दो numbers set of real numbers से belong करते हों और उनको हम आपस में multiply करें तो उसका जो answer है वो भी set of real numbers से belong करेगा in mathematical form for all a, b belongs to set of real numbers then a.b also belongs to set of real numbers a.b usually इसको हम a, b भी लिखते हैं कि कोई दो number हैं a और b जो के set of real numbers से belong करते हैं उनको हम multiply करें तो उसका जो answer है वो भी set of real numbers से belong करेगा मिसाल के तोर पे example two and three जो है ये belong करते हैं set of real numbers से अगर इन दोनों को आपस में multiply किया जाए two multiplied by three इसका answer हमारे पास आएगा six तो वो भी belong करेगा set of real numbers से अगर ऐसा हो कि कोई दो number हो उनको हम आपस में multiply करें और उनका answer भी set of real numbers से आए तो हम कहेंगे कि ये clear law of multiplication को satisfy कर रहे हैं otherwise वो नहीं कर रहे होंगे उसके बाद दूसरी property associative law for multiplication आपसिज्टिकेशन है जब हमने दो से ज्यादा नंबर को आपस में मल्टिप्लाई करना हो तो अमोमन हम मल्टिप्लिकेशन में दो नंबर को पहले आपस में मल्टिप्लाई करते हैं तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि हम पहले कौन से दो नंबर को मल्टिप्लाई करें और उसके बाद तीसरे को उससे multiply कर ले, mathematically form में, कि for all a, b, c belongs to set of real numbers, then a into b, c is equal to a, b into c, कि हमारे पास कोई तीन numbers हैं, जो के belong करती है, set of real numbers से, तो चाहे तो हम इन आखरी दो जो numbers है, b और c, इनको पहले multiply कर ले, और उसका जो result आए, उसको फिर इस तीसे number से multiply कर ले, या पहले हम इन दो numbers a और b को multiply कर ले, और उसके बाद इनका जो result आए, उसको तीसे number से multiply कर ले, त दो दो का आंसर हमारे पास सीम आएगा एक्जेंपल से हम देख लेते हैं कि हमारे पास नंबर्स हैं टू प्री एंड फो जो के बिलाउंग कर रहे हैं सट आफ रियल नंबर से तो पहले मैं इन दो नंबर्स को आपस में मल्टिप्लाई करता हूं फोर मल्टिप्लाई बाई थ्री और इसका जो रिजल्ट आएगा उसको इस टू से मल्टिप्लाई करूंगा या पहले मैं इन पहले दो नंबर्स को मल्टिप्लाई कर लूँ टू मल्टिप्लाई बाई थ्री और इसका जो रिजल्ट आए उसको आखरी नंबर फोर से by 2 6 multiplied by 4 12 multiplied by 2 is equal to 24 and 6 multiplied by 4 is equal to also 24 तो इससे कोई फरक नहीं पड़ा कि हमने पहले कौन से 2 numbers का group बनाया चाहे पहले 2 का बनाए या आखरी 2 का बनाए और उसके बाद 30 को उससे multiply कर लें तो हमारे पास उसका जी result है वो सेम आएगा देन थर्ड प्रपर्टीज मल्टिप्लिकेटीव आइडेंटिटी जिस तरीके से additive identity है कि कोई ये कैसे number हो जिसको हम एक real number में आड़ करें तो उसका आंसर वो ही real number है सेम उसी तरीके से multiplicative identity है कि अगर हमारे पास कोई एक number set of real number से belong करता हो तो उसके लिए कोई एक ऐसा number exist करता है कि अगर हम उस number को उस real number से multiply करें तो उसका answer वो ही real number आता है in mathematical form for all A belongs to set of real numbers there exists one which also belongs to set of real numbers such that a multiplied by one is equal to one multiplied by a which is equal to a so one is the multiplicative identity कि अगर हम किसी भी real number को one से multiply करेंगे तो उसका answer हमारे पास वो ही real number आएगा जिस तरह addition के case में 0 हमारे पास additive identity है कि अगर हम उसको किसी real number में add करें तो उसका answer वो ही real number आता है सेम उसी तरीके से multiplication में हमारे पास one multiplicative identity है कि जिसको हम किसी भी real number से add करेंगे तो उसका answer वो ही रियल नमबर आएगा देन फोर्थ प्रॉपर्टी इस मल्टिप्लिकेटिव इन्वार्ज कोई भी रियल नमबर जो के सेट उफिल नमबर से बिलॉँग करता होगा तो उसके लिए एक इन्वार्ज एक्सिस्ट करता होगा कि अगर उस इन्वार्ज को उस रियल नमबर से मल्टिप्लाई किया जाए तो उसका आंसर वन आएगा For all, A belongs to set of real numbers, there exists a multiplicative inverse which also belongs to set of real numbers such that A multiplied by A inverse is equal to A inverse multiplied by A which is equal to 1 हर रियल नमबर के लिए हमारे पास एक ऐसा number exist करता होगा कि अगर हम उस नमबर को उस रियल नमबर से मल्टिप्लाई करेंगे तो उसका answer हमारे पास 1 आएगा इस A inverse को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं 1 over A then is commutative law of multiplication Commutative law of multiplication यह है कि अगर हमारे पास दो नमबर set of real numbers से belong करते हूं और उनको हम अबस में multiply करना चाते हैं तो चाहे हम उनको किसी भी order से multiply करें उनका answer हमारे पास same आएगा fall a b belongs to set of real numbers then a b is equal to b a कि अगर हम उनका order reverse कर देंगे तो उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा दोनों का answer हमारे पास same आएगा मिसाल के तौर बे two and three belongs to set of real numbers then two multiplied by three is equal to three multiplied by two order हमने reverse किया तो हमारे पास answer is six तुनों साइड पे six addition last भी हो गया multiplication last भी हो गया अब एक property हमारे पास है कि multiplication and addition last कि जब multiplication और addition दोनों इकठे आ जाएं multiplication and addition last तो इसकी हमारे पास एक पापर्टी है Distributive Property Distributive Property यह है कि जब हमारे पास addition और multiplication दोनों इकठे आ जाएं तो उसको हमने किस तरीके से handle करना है it is fall a b c belongs to set of real numbers then a into b plus c is equal to a b plus a c कि दो numbers आपस में add हो रहे हैं और तीसरा उनसे multiply हो रहा है इसको हम किस तरीके से handle करेंगे कि जो number multiply हो रहा होगा उसको हम उन दोनों number से बारी बारी multiply करेंगे पहले a को b के साथ multiply किया then plus a को c के साथ multiply किया यह इस तरीके से भी हो सकता है a plus b into c तो इस c को पहले हम a के साथ multiply करेंगे और उसके बाद इसको b के साथ multiply करेंगे यह हमारे पास distributive property of multiplication over addition इस lecture में हमने real numbers के multiplication last को देखा उन में सबसे पहले lower love multiplication lower love multiplication के हमारे पास दो numbers set of real numbers से belong करते हों उनको multiply करें तो उसका answer भी set of real numbers से belong करेगा दूसरा associative law कि अगर हमारे पास तीन numbers हों तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि हम पहले कौन से दो numbers का group मनाएं उसका जो answer है उसको फिर तीसरे से multiply करें उसके बाद multiplicative identity कि हर real number के लिए एक ऐसा number exist करता है one कि अगर उसको हम उस real number से multiply करेंगे तो उसका answer वही real number आएगा then multiplicative inverse कि हर real number के लिए एक ऐसा number exist करता है लॉर्स के अगर हम उस नमबर को सिन्वर से मल्टिप्लाई करेंगे तो उसका अंसर हमारे पास वन आएगा जैनीजी कंपड़ेटिव लॉव मल्टिप्लीकेशन कि दो नमबर उसको हमने मल्टिप्लाई करना हो तो चाहिए हम उनका और रिवर्स भी काँ तो तभी उनका यह real numbers की properties का एक table दिया गया है और साथ उनकी example भी दी गई है cumulative property of addition जैसे कि पहले बता दी गई है कि अजर हम उनका order reverse करते तो उनका result same आएगा इसकी example similarly cumulative property of multiplication की associative property of addition के तीन numbers को आपस में add करना हो तो चाहे पहले कोई से भी दोगा group बना लें तो उसका result हमारे पास same आएगा associated property of multiplication अगर multiply करना हो तो पहले कोई से भी दोगा group ना लें तो answer same आएगा then distributive property, additive identity, multiplicative identity, additive inverse, multiplicative inverse and zero property zero property यह अगर हम किसी number को zero से, real number को zero से multiply करें तो उसका answer भी हमारे पास zero आता है इसे जो साथ examples दे गई हैं उनसे आपको ज्यदा clear यह सारी properties हो जाएंगी इसे नेक